Hey guys, welcome and welcome back to my channel, जहां हम पढ़ेंगे और आप समझेंगे। इस वीडियो में हम आज देखने वाले हैं BCS 041 का वन का block4 जो हमारा है और उसका बाकी जितने भी यूनिट्स हैं, 4 यूनिट्स हैं उसमें, उन सबको हम आज, अ, क्लियर करेंगे इस वीडियो में with the help of solution and examples and diagrams also. So start करते हैं वीडियो को। सो, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि बहुत सारी, अ, बातें मैं डिस्कस करूँगी, अ, सजेशन से रिलेटेड, तो वीडियोस को बिना स्किप किए देखना। एंड कुछ टिप्स भी दूँगी इस, अ, अ, सब्जेक्ट को पास करने के लिए, क्योंकि इस सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा लोग, अ, जो है ना बैक लगा लेते हैं अपने, ठीक है। तो, अ, अ, यूनिट 1 में जो है ना हमारा, उसमें कुछ, अ, ख़ास नहीं है जो कि, अ, एग्ज़ाम में पूछा जाए, ठीक है। तो हम स्टार्ट करेंगे यूनिट 2 से, ठीक है। यूनिट 2 क्या कहता है कि क्वेश्चन नंबर 1 है कि explain and compare the advantage of frame relay over X point twenty five network. इसको आपको पेज नंबर 28 में मिल जाएगा block4 के, जो आपका 4 ब्लॉक बुक होगा उसमें आपको मिल जाएगा 28 पेज नंबर पे। तो हम इसको बहुत इजीली, अ, आप लोग को समझने के लिए हम एक, अ, डिफरेंस बिटवीन एंड कंपैरिजन अब, अ, एडवांटेज के साथ लाए हैं, क्योंकि अगर किसी भी चीज़ का, अ, मेरिट और डिमेरिट दोनों, अ, यूज़ होता है एक बिटवीन, अ, डिफरेंस बिटवीन में, सो मैंने इसलिए ये डिफरेंस बिटवीन करा है। सो फ्रेम क्या कहता है कि it has in normal data rate, इसके पास इन नॉर्मल डेटा रेट होता है, बट इसके पास क्या होता है कि एक्स पॉइंट ट्वेंटी फाइव में इसके पास जो होता है फिक्स डेटा रेट होता है, ठीक है। फिर फ्रेम क्या कहता है कि it's perform multiplexing switching at the at data link layer, but ये क्या कहता है कि इसके पास मल्टी, अ, इसके पास होते हुए भी, अ, जो है हमारा स्विचिंग के पास जो नेटवर्क लेयर होता है, इसके पास डेटा लिंक लेयर नहीं होता, नेटवर्क लेयर होता है, ठीक है। फ्रेम के पास क्या होता है, डेटा लिंक लेयर होता है, मल्टीप्लेक्सिंग और स्विचिंग के, अ, परफॉर्म करता है, ठीक है, बट इसके पास नेटवर्क लेयर होता है। थर्ड क्या कहता है कि frame, frame layer does not support hop to hop error and flow control. ये क्या करता है कि जो, अ, सपोर्ट नहीं करता है हॉप टू हॉप एरर्स को एंड, अ, फ्लो कंट्रोल भी नहीं कर पाता, बट ये क्या करता है कि ये करता है डेटा लिंक के थ्रू, ठीक है। ये क्या कहता है कि it does not support end to end flow and error control. ये एरर कन-, ये एरर कंट्रोल भी नहीं करता है और मतलब यू नो, अ, इंटरप्टेड होता है। और ये क्या कहता है कि ये दोनों काम करता है with the help of network layer.
Congestion control is required frame relay, but ये क्या करता है कि ये जो कंजेशन कंट्रोल होता है वो इसको रिक्वायर नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा भी स्किप मत करना। सेकंड नंबर क्वेश्चन कहता है कि write a short notes on ATM cell. ये एटीएम सेल वो नहीं है ऑटोमेटिक टेलर मशीन, ये एक नेटवर्किंग साइट है जो नेटवर्किंग कम्युनिकेशन टेलीकम्युनिकेशन में यूज़ होता है। ये होता है कि ATM networks are connected oriented networks for cell relay that support voice, videos, data communications. ठीक है, जो होता है ना कि एक ओरिएंटेड नेटवर्क है जो कि कनेक्शन रखता है सेल रैली से एंड सपोर्ट करता है वॉइस को, वीडियोस को एंड डेटा कम्युनिकेशन को। And it's encoded data into small fixed size uh, cells so that they are uh, suitable for TDM and transmit their over physical medium. ठीक है, ये जो काम इसका होता है वो फिजिकली काम मीडियम क्या कहते हैं टीडीएम के थ्रू और ट्रांसमिट के थ्रू ये अपना फिजिकली काम को का क्या फिजिकली मीडियम से आ, काम करता है। और क्या कहता है कि इसका आप जैसा कि आप सबको पता है कि ये जो हमारा शीट है एग्ज़ाम शीट IGNOU का, उस वो कम होते जा रहा है पेज, तो आप क्या करो ना कि आप पॉइंट वाइज अपने आंसर्स को लिखो। जैसे कि आपको एटीएम सेल पे कुछ नोट्स दे लिखने के लिए, तो आप एक पॉइंट बना कर लिख सकते हो कि ATM as a ATM is a stand for sinusoidal transfer mode. ठीक है, फिर आप लिख सकते हो दूसरा पॉइंट करके cell contain identifier known as a VCL, VCL stand for virtual channel identifier and VPL stand for virtual path identifier. ठीक है, तो इस तरीके से आप लिखोगे तो आंसर्स भी बिग होंगे एंड uh, जो हमारा पॉइंट वाइज होगा तो एग्जामिनर को चेक करने में भी इजीली इजी हो पाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें भी शॉर्ट नोट्स कहा था फ्रेम रिले के पर। ठीक है, तो जैसे कि मैंने आपको ऊपर डिफरेंस बिटवीन में भी करके बता दिया था, बट यहाँ पे भी मैंने सोचा कि कर ही देती हूँ। ठीक है, क्योंकि इजी हो जाएगा आप लोग के लिए अंडरस्टैंड करना। ये जो है ना एक पॉकेट स्विचिंग कम्युनिकेशन है। ठीक है, आप यहाँ पे एक इमेज देख सकते हो कि आप एक देख रहे हो कि यहाँ एक फ्रेम रिले का है एंड डीसीई, डीसीई एक डेटा कम्युनिकेशन है जो कि एक डीटीई रूटर को D T, D T E router one two three को एक तरीके से कंबाइन करके अपने डेटा को प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, तो ये क्या होता है ना एक तरह से एल ए एन वाला, मतलब जो होता है ना लोकल एरिया, एरिया नेटवर्क, उस चीज़ पे वो वर्क करता है। एंड वैन पे एल ए एन क्या होता है ना, एक लोकल एरिया नेटवर्क, जैसे कि वाईफाई यूज़ करते हो ना हम लोग अपने घर में, जो वाईफाई आता है जियो का एयरटेल का, वो चीज़ एक लोकल नेटवर्क हो गया। जैसे वाईफाई हमारा जो होता है फ़ोन में हॉटस्पॉट वगैरह, वो एक लोकल एरिया होता है कि, कि आप बिल्डिंग में यूज़ कर सकते हो, एक ही बिल्डिंग में। ठीक है, आप एक बिल्डिंग में कन्वर्ट हो तो अपने जितने भी ब्लॉक्स हैं आपके बिल्डिंग में, फ्लोर्स हैं, उसमें आप यूज़ कर सकते हो, ना कि वो ना आ, ब्लूटूथ की तरह होता है, मतलब एक रूम से कनेक्टेड रहता है, you know. Van क्या होता है कि एक दूसरे बिल्डिंग से, एक बिल्डिंग से दूसरे बिल्डिंग तक ये नेटवर्क्स को प्रोवाइड करता है। जैसे कि इसमें दो ऑपरेटर्स है कि physically layer and data link layer. जैसे कि आपको ऊपर बताया था कि फिजिकली लेयर और डेटा लिंक लेयर सपोर्ट करता है दोनों लेयर प्रोटोकॉल्स को, ठीक है। And frame relay standardize with wide area network means W A N, ठीक है, technology that specifier uh, physically data and data link layer digitally com- telecommunication channel using a packet switching methodologies and into it get a private link to frame a nodes, ठीक है। uh, आप इमेज भी देख सकते हो, आपको इमेज की ज़रूरत पड़े तो प्लीज़ इमेज भी ड्रॉ करके आए, क्योंकि इमेज से भी मार्क्स गेन अप होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि discuss the ATM service class and blah blah blah. तो ये जो क्वेश्चन है ना, मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, मैं बता देती हूँ कि ये जो क्वेश्चन आपको पेज नंबर थर्टी सेवन में मिल जाएगा ब्लॉक वन के, सॉरी ब्लॉक फोर के, तो वहाँ से आप लोग uh, देख लेना, क्योंकि ये डिस्कस करूँगी तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम लॉस हो जाएगा, तो आप वहाँ से एक बार चेकआउट कर लेना। यहाँ पे आपको डिफरेंस बिटवीन कह रहा है कि I B P, I P V four and I P V six का डिस्कशन करना है डिफरेंस बिटवीन का। तो उसको आपका कहता है क्या कि I P S use thirty two bits address space. ये जो कहता है ये थर्टी टू बीट का एड्रेस स्पेस करता है, बट वहीं जो आई पी वी सिक्स है वो इससे ज़्यादा कन्वर्ट करता है, a one hundred eighty sorry one hundred twenty eight bits address को स्पेस करता है, but must support D D H S D H P D S C P और बी कॉन्ग्रीफाइड मैनुअली, ठीक है, बट डज नॉट, ये ये वो यूज़ नहीं करता एंड सपोर्ट भी नहीं करता, ठीक है। I P I P six is not compulsory. इसमें ये जो होता है ना कि I P C से जो है हमारा वो कंपलसरी नहीं है, बट इसमें कंपलसरी इसको यूज़ ही करता है, ठीक है। Broadcast send the network traffic to all hot on the subnet, ठीक है, but there is no broadcast, इसके पास कोई ब्रॉडकास्ट नहीं हो, ब्रॉडकास्ट नहीं होता जो कि होस्ट और सबनेट को सपोर्ट करे, ठीक है। ट्रैफिक जो भी कोई उनको भी ट्रैफिक एंड इंटरप्टेड वगैरह चीज़ होता है उसको ये कन्वर्ट नहीं कर पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आता है वायरल जनरेशन क्या है, डब्ल्यू डब्ल्यू जी क्या है, ठीक है। वायरलेस जनरेशन क्या है कि एक टेलीकम्युनिकेशन है जो एक तरह का वायरलेस क्या है कि टेलीकम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है जो कि यूज़ होता है हार्डवेयर में, ठीक है। Use of advantage telecommunication system will increase, ठीक है। एक टेलीकम्युनिकेशन एक एडवांस हो चुका है, इंक्रीज हो रहा है, आई मीन सॉरी एडवांटेज नहीं, एडवांस्ड हो, हो गया है। And this is include a new generation wireless and radio frequency technology using a voice over internet protocol and you know use of hardware devising such as a personal digital assistant PDA, okay.
तो each generation is uh, uh, defined as a set tele telecom uh, telephone network standard is standard and which details the technology implements a particular mobile phones. For example, I, IG offers two two point four K B P S जो होता है, ठीक है, टू जी में, टू जी ऑफर में होता है तो, sixty four K B P S and ऐसी जी जी एस एम एस, ठीक है। इस ये भी आपको पढ़ना है आगे आर्किटेक्चर, काफ़ी सारे आर्किटेक्चर आपको पढ़ने मिलेगा इस बुक में, बट टाइम कम है इसलिए हम ज़्यादा नहीं करेंगे। आपको चलिए बताते हैं कि जी बी एम एस क्या है। जी बी एम एस बहुत ज़्यादा, जी एम, जी एस एम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जी एस एम एक आर्किटेक्चर है। आप इस तरीके से भी लिख सकते हो पॉइंट कि G S M is standard for जो भी हमारा इसका क्या था, पहले इस तरीके का आता था जी एम एस फ़ोन, आप लोग को याद होगा। तो So uh, the G, uh, GSM, uh, GSM architecture consists the three major in, uh, interconnected sub subsystem that interact with the themselves with the user through the certain net network uh, interface. But the sub, uh, the subsystem are the based on station subsystem B double S. ठीक है, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ दे कि B double S what is define and shorts कुछ भी पूछे, तो आप बी डबल एस का मतलब ये मत सोचना कि हाँ यहाँ क्या होगा नहीं होगा, तो सीधे याद रखना बे, बेस स्टेशन सब सिस्टम, ठीक है। Network switching system and double S, optional support system O double S, ठीक है। ये तीन बेसिस पे ये वर्क करता है। अब यहाँ पे एग्जाम बेसिक का जो है ना स्टेशन का आप एग्जाम एग्जाम्पल देख सकते हो एज अ डायग्राम, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन मैं कहूँगी कि इसमें से ये जो क्वेश्चन है ना थोड़ा सा इसमें मैथमेटिकल जो है ना न्यूमेरिकल टाइप्स क्वेश्चन है, तो इसको आप ना एक तरीके से आप खुद से देख लोगे ना तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इसको करवाने के लिए मेरे पास टाइम नहीं बच रहा है, ठीक है। और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, ब्लॉक चीपर एंड सिस्टम के चीकर, चीपर के बीच आपको बताना है, पब्लिक एंड प्राइवेट की के बीच में बताना है difference, and explain R S A algorithm. R S, R S A algorithm बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं करवाऊंगी, ठीक है, कल परसों तक करवा दूंगी मैं। बाकी आप अपने नेक्स्ट बाकी सब्जेक्ट को कवर करो, तब तक मैं इस वीडियो इसके लिए भी वीडियोस अपलोड हो जाएगा, ठीक है, आर एस के लिए। और सी वाई सी भी आप लोग को अपलोड कर दिया गया है, तो वो भी आप लोग चेकआउट कर लेना। And difference between R S A and D D S, तो ये भी आपको प्रोवाइड आप खुद कर लो, क्योंकि बुक में है ही और आपको ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है, मैंने बहुत ज़्यादा कंप्लीट करवा दिया आप लोग को। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड मोर वीडियोज़ के लिए प्लीज़ नीचे कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके जाना। And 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 stay safe, stay healthy. और कौन से सब्जेक्ट पे वीडियो चाहिए प्लीज़ नीचे कमेंट करते रहना। And sorry for late this video. Thanks for watching my video. Bye.